Hello student, my YouTube channel J2 SIR, class 10 math exercise 3.5 का क्वेश्चन नंबर फोर्थ का फर्स्ट। इसमें algebraic method, any algebraic method का यूज कर सकते हैं। इसमें क्या बोल रहा है, a part of monthly hostel charge is fix and the remaining depends on the number of day one has taken food in the mess. When student it take food for 20 days, she has to pay thousands as a hostel charge, whereas a students B who take food for 26 days for rupees 1180 as the hostel charge. Find the fixed charge and the cost of pay and the cost of food per day. क्या करेंगे, ठीक है, इस तरह के क्वेश्चन को हम क्या करेंगे, सबसे पहले चार्ज लेट कर लेंगे। Let the fix charge x and the charge per day and y। Fix charge x है और पर डे का चार्ज वाई है। तो अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन करेंगे, ATQ according to question. Question क्या कह रहा है, फर्स्ट कंडीशन था एक्स प्लस जो चार्ज था, फिक्स चार्ज था, कितना रुपीस था 20 वाई, इन दोनों का क्या सम था थाउजेंड, क्या था थाउजेंड। दूसरा था x plus 26 y, 26 day था ना, इक्वल टू कितना था 1180। ठीक है, तो अब क्या करेंगे, क्वेश्चन फर्स्ट और सेकंड को सॉल्व करेंगे। क्या करेंगे, सॉल्व कर लेंगे बाय यूजिंग एलिमिनेशन मेथड द्वारा। माइनस कर लो सबको, माइनस करेंगे तो एक्स एक्स कैंसिल हो जाएगा, इसमें से इसको माइनस करेंगे तो क्या आएगा -6y, इसमें से इसको माइनस करो कितना आएगा -180। तो y equal to क्या होगा, माइनस माइनस हट जाएगा, 180 अपॉन 6। तो y equal to कितना बार में कटेगा, तो y का वैल्यू पता हो गया कितना आया 30। अब क्या करेंगे, equation first put y equal to कितना रखेंगे 30। तो इक्वेशन फर्स्ट आई है ना, तो x plus 12 into y कितना था 30 इक्वल टू क्या था 1000। तो x इसका इसमें इंटू करो 600 इक्वल टू 1000। ठीक है, इसका यहाँ से x का वैल्यू निकालो तो क्या होगा, 1000 में से 600 माइनस हो जाएगा, तो 1000 में से 600 माइनस हो गया कितना आएगा 400। तो हमें क्या पता चला, इसलिए क्या हो जाएगा फिक्स चार्ज रुपीज कितना था, कितना माने थे x था 4, तो कितना हो जाएगा। और एंड Cost of food per day, per day का तो कितना था, रुपीज 30 रुपये पर डे थे। ठीक है बच्चों, क्वेश्चन नंबर फोर्थ का second, a fraction become 1/3 when 1 is subtracted from the numerator and it's become 1/4 when it is added to its denominator, find the fraction. Simple C question है। ठीक है बच्चों, ठीक है, यहाँ देखो let the fraction B, मैंने मान लिया फ्रैक्शन है मेरा क्या है, x upon Y है। तो अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन, क्वेश्चन क्या कर रहा था, ATQ according to question, first condition क्या कर रहा था, जो मेरा न्यूमरेटर था इसमें 1 माइनस हो रहा था, तो फ्रैक्शन क्या आ रहा था 1/3, यही बोल रहा था ना फर्स्ट कंडीशन। न्यूमरेटर में 1 माइनस करने के बाद फ्रैक्शन 1/3 आ रहा था। क्रॉस मल्टीप्लिकेशन इसका सिंपल करो, 3x minus 3 1 3 equal to y, तो x और y को एक साथ करो, 3x इस पर आएगा तो माइनस y equal to minus उस पर जाएगा तो +3, equation first. Second condition क्या बोल रहा था, सेकेंड कंडीशन में देखो क्या बोल रहा था, फ्रैक्शन न्यूमरेटर में क्या, डिनोमिनेटर में 1 ऐड कर रहा था, क्या ऐड कर रहा था, 1 ऐड 8 ऐड कर रहा था, तो फ्रैक्शन क्या आ रहा था मेरा ऐसा 1/4। क्रॉस मल्टीप्लिकेशन इसका एस्टिमेट करो कितना आएगा, 4x fraction ये था, ठीक है, इक्वल टू इसका एस्टिमेट करेंगे तो y plus 8, यहाँ पर y है, ठीक है, तो 4x minus y equal to 8। ठीक है बच्चों, इक्वेशन सेकेंड। अब क्या करेंगे, इक्वेशन फर्स्ट और सेकेंड को सॉल्व करेंगे, तो लिखेंगे इक्वेशन फर्स्ट और सेकंड को यहाँ लिख लिया। क्या करेंगे दोनों को, क्या करेंगे, माइनस करेंगे। क्यों माइनस करेंगे, क्योंकि y y same है, ठीक है, तो माइनस सेम करें, माइनस है तो प्लस माइनस, इसको इसमें से माइनस करेंगे तो कितना आएगा, x equal to, इसको इसमें से माइनस करेंगे तो कितना आएगा, 5, तो x के वैल्यू कितना आई, 5। ठीक है, ये देखो माइनस में है, ये भी माइनस में है, तो x equal to 5। आप इसी 5 को किसी भी इक्वेशन में पुट कर दो, मैं पुट कर रहा हूँ equation first, put x equal to 5। ठीक है, तो x equal to 5 equation first में पुट करेंगे, यहाँ पर देखो इक्वेशन फर्स्ट ये है, तो 3 into 5 minus y equal to 3, दिख रहा है ना। यहाँ देखो इसका एस्टिमेट करेंगे तो कितना आएगा, 15 minus y equal to 3। यहाँ से y का वैल्यू निकालो, y equal to minus y equal to 3 minus 15, तो minus y equal to minus कितना आ जाएगा, सुबह से इसको माइनस करेंगे तो 12, तो y equal to कितना आ जाएगा 12। तो हैंस करके रिक्वायर्ड फ्रैक्शन क्या होगा, Hence the required fraction क्या था, x upon Y था, तो x कितना था 5, y कितना है 12। ठीक है, सभी बच्चे हमारे YouTube channel J2 SIR को लाइक एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें। ठीक है बच्चों, thank you.